दोस्तों मार्केट में अगर आप बीस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पर स्मार्टफोन बाय करने के लिए जाओगे तो आप लोगों के लिए काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, because ये एक ऐसा प्राइस पॉइंट है कि अगर आप इस प्राइस पॉइंट पर स्मार्टफोन बाय करते हो तो ओवरऑल आपको सारे ही स्मार्टफोनों के अंदर सारे फीचर्स लगभग सही देखने को मिल जाते हैं, ठीक ठाक देखने को मिल जाते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर मैंने जो सिलेक्ट किए हैं उनमें आपको एडवांस फीचर भी दिए गए हैं। लाइक बीस हज़ार रुपये के अराउंड आपको लाइक Curved Display भी ऑफर किया गया है। ओवरऑल चारों स्मार्टफोनों के अंदर मैं नहीं कह रहा हूँ, कुछ स्मार्टफोनों के अंदर आपको Curved Display भी देखने को मिल जाएगा, कुछ के अंदर टॉप नॉच लेवल का कैमरा सेटअप दिया गया है, तो कुछ के अंदर आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। आपको पता है कि कंपनियां सारे फीचर एकदम एक ही स्मार्टफोन में नहीं देती हैं, कुछ ना कुछ में आपको कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। विदाउट टाइम वेस्ट की चारों स्मार्टफोनों के फीचर्स विद प्राइस में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, तो आपकी प्रायोरिटी जो भी हो, आपकी प्रायोरिटी को जो भी फुलफिल करता हो स्मार्टफोन, उसको ग्रैब कर सकते हैं। विदाउट टाइम वेस्ट के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट का फर्स्ट स्मार्टफोन रहता है इन्फिनिक्स जीरो थर्टी, जो कि प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन है। इन्फिनिक्स ने इस स्मार्टफोन के अंदर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया है फीचर्स को लेकर। ये एक इकलौता ऐसा स्मार्टफोन है जो कि इस प्राइस पॉइंट पर Curved Display ऑफर करता है। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाते हैं। एमोलेड 6.78 इंचेस का Curved Display पैनल दिया गया है, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 950 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। डिस्प्ले में गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन ऑफर की गई है। मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 8020 प्रोसेसर दिया गया है। सीपीयू काफ़ी अच्छा है, 6 नैनोमीटर के साथ आता है। Out of the box Android 13 पर आता है, एक्सओएस 13 पर ये स्मार्टफोन रन करता है। Eight G B RAM two fifty six G B का आपको बेस वेरिएंट देखने को मिलता है। U F S three point one type की स्टोरेज दी गई है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 108 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है। Four K sixty frame rate per second में आप रियर कैमरे से ओ I S में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड फ्रंट में आपको 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। फ्रंट में भी आप 60 फ्रेम रेट पर सेकंड पर फोर के में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं विदाउट ओ I S. Front में आपको ओ I S देखने को नहीं मिलता है। ड्यूअल स्पीकर्स हैं, ओ टी जी सपोर्ट करता है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, 5000 एम एच की बैटरी के साथ 68 वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी गई है। आपको तीन प्रीमियम कलर स्कीम देखने को मिल जाएंगी। स्मार्टफोन के अंदर बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है। बैक में आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। Back panel eco leather finish का दिया गया है, ग्लास का है बट, बट फ्रंट में आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिलती है। ओवरऑल बैक पैनल में और फ्रंट में डिस्प्ले में दोनों में ही आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन दी गई है। I P fifty three dust resistant आपको देखने को मिलती है। 185 ग्राम का वेट है, सेवन पॉइंट नाइन एम एम की थिकनेस है। ग्रैब कर सकते हो, काफ़ी अच्छा पावरफुल स्लिमेस्ट डिजाइन वाला एक प्रीमियम स्मार्टफोन है जिसमें आपको बीस हज़ार रुपये के अंदर Curved Display देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं जो कि रहता है like performance wise Infinix G T ten pro. अगर आपको एक बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन बाय करना है बीस हज़ार रुपये के अंडर, डेफिनेटली इसको चेकआउट कर सकते हो।
एमोलेड 6.67 इंचेस का आपको फ्लैट डिस्प्ले पैनल दिया गया है with 120 twenty hertz refresh rate के साथ। 900 नीट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है, वन बिलियन कलर्स की सपोर्ट दी गई है। मीडियाटेक की तरफ से सीपीयू दिया गया है डायमेंसिटी 8050, 6 नैनोमीटर के साथ आता है। Out of the box Android 13 पर आता है ये स्मार्टफोन। XOS 13 पर ये स्मार्टफोन रन करता है। डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है, eight G B RAM two fifty six G B का एक ही वेरिएंट ऑफर किया गया है। U F S three point one type की स्टोरेज है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। इसमें रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, लाइक 108 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, दो दो मेगापिक्सल के मैक्रो डेप्थ हैं। आप four K thirty frame rate per second पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं विदाउट ओ I S. इसमें ओ I S का सपोर्ट नहीं दिया गया है दोस्तों। ओके, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है फ्रंट में with dual LED flash light, stereo speakers हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है। ये smartphone under display fingerprint sensor के साथ आता है। फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ आपको 45 वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी गई है। साइबर ब्लैक, मिराज सिल्वर, ये कुछ आपको कलर स्कीम देखने को मिलती है। सेवन लाख के अराउंड स्मार्टफोन का अंतुतु स्कोर आता है। एंड स्मार्टफोन के बैक पैनल पर एलईडी स्ट्रिप लाइट दी गई है जो कि काफ़ी यूनिक लगती है देखने में। एंड 187 ग्राम का वेट है, एट पॉइंट वन एम की थिकनेस है। इन्फिनिक्स जी टी टेन प्रो काफ़ी अच्छा एक feature loaded and unique design वाला स्मार्टफोन है जो कि आपको परफॉर्मेंस में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा स्मार्टफोन के अंदर। और आप अल्ट्रा एच डी में गेमिंग कितनी भी कर सकते हैं। ओके, बाकी नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं जो कि रहता है Xiaomi Poco X six five G. Okay, Poco की तरफ से ये एक ऑलराउंडर पैकेज कह सकते हैं। ओवरऑल इस स्मार्टफोन के अंदर आपको camera, display, battery, charging, performance सारे ही फीचर आपको बैलेंस देखने को मिलते हैं, अच्छे देखने को मिलते हैं। यहाँ पर एमोलेड 6.67 इंचेस का फ्लैट डिस्प्ले पैनल दिया गया है। डिस्प्ले में 68 बिलियन कलर्स की सपोर्ट दी गई है, 120 twenty hertz refresh rate, Dolby Vision, thousand nits की पीक ब्राइटनेस नहीं दी गई। इसमें आपको 1200 नीट्स की एच बी एम दी गई है और दोस्तों 800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। 89.7% का स्क्रीन टू बॉडी रेशो है, गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन दी गई है। डिस्प्ले में काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए हैं एडवांस। दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको सीपीयू देखने को मिलता है Qualcomm Snapdragon seven S Gen two जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। फोर नैनोमीटर के साथ आता है। Android version out of the box thirteen पर देखने को मिलेगा। MIUI 14 पर ये स्मार्टफोन रन करता है। अपग्रेडेबल एंड्रॉइड 14 है। हाइपर ओएस का यूजर इंटरफेस देखने को मिलता है। Eight G B RAM two fifty six G B का बेस वेरिएंट है। U F S two point two type की स्टोरेज दी गई है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का main primary camera, eight mega pixel का अल्ट्रा वाइड, टू मेगा पिक्सल का macro, four K thirty F P S में आप मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें आपको gyro, E I S and O I S सबका सपोर्ट देखने को मिलता है जो कि काफ़ी हेल्पफुल फीचर होते हैं कैमरे को लेकर। ओके, फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर देखने को मिलता है। ड्यूअल स्पीकर्स हैं एंड थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है। ये स्मार्टफोन ओ टी जी सपोर्ट करता है। अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। फाइव थाउजेंड हंड्रेड एम एच की बैटरी दी गई है एंड सिक्सटी सेवन वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी गई है। ब्लैक, वाइट, ब्लू ये आपको कलर स्कीम देखने को मिलती है जो कि काफ़ी यूनिक है। एंड स्मार्टफोन के अंदर आपको बैक और फ्रेम दोनों प्लास्टिक के दिए गए हैं। साथ ही गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन आपको डिस्प्ले के अंदर दी गई है, ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। वन एटी वन ग्राम का वेट है, एट एम एम की थिकनेस है। No doubt Xiaomi Poco X six five G definitely grab कर सकते हैं, एक ऑलराउंडर पैकेज है इस प्राइस पॉइंट पर। नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं। अगर आपको एक ब्रांड वैल्यू चाहिए बीस हज़ार रुपये के अंदर, डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो OnePlus Nord C E three Lite five G को। आपको वन प्लस की ब्रांड वैल्यू देखने को मिल जाएगी। बाकी फीचर्स में आपको क्या देखने को मिलेगा स्टेप बाय स्टेप सारे एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पर आपको डिस्प्ले में कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। सबसे पहले I P S L C D panel दिया गया है, ओवरऑल एमोलेड डिस्प्ले पैनल नहीं है। 6.72 इंचेस का 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 680 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है, गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन दी गई है। सॉरी, इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन दी गई है, गोरिल्ला ग्लास 5 है या गोरिल्ला ग्लास 3 है ये कंफर्म नहीं है। ओके, स्नैपड्रैगन 695 5G processor दिया गया है, 6 नैनोमीटर के साथ आता है। Out of the box Android 13 पर आता है, ऑक्सीजन OS 13.1 पर ये स्मार्टफोन रन करता है। Eight G B RAM one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है, U F S two point two type की स्टोरेज है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। आप इस स्मार्टफोन के रियर कैमरे से फोर के में वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं, यहाँ पर आपको कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा बहुत बड़ा। वन जीरो एट मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, दो दो मेगा पिक्सल के मैक्रो डेप्थ है, ten eighty P by thirty frame rate पर ही आप रियर कैमरे से मैक्स वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। और फ्रंट में 16 मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, स्टीरियो स्पीकर्स हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि वन प्लस के स्मार्टफोन के अंदर थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से आप ईयरफोन यूज़ कर सकते हो। ओ टी जी सपोर्ट करता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी दी गई, सिक्सटी सेवन वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है, पेस्टल लाइम क्रोमेटिक ग्रे, ये आपको लाइक दो प्रीमियम कलर स्कीम देखने को मिलती हैं। फाइव लाख के अराउंड स्मार्टफोन का अंततः स्कोर जाता है। बैक और फ्रेम दोनों प्लास्टिक के दिए गए हैं। वन नाइन्टी फाइव ग्राम का वेट है, एट पॉइंट सिक्स एम एम की थिकनेस है। ये स्मार्टफोन लाइट वेट कॉम्पैक्ट और स्लिम है, तो OnePlus Nord C E three Lite five G को भी डेफिनेटली आप ग्रैब कर सकते हो इस प्राइस पॉइंट पर। बाकी दोस्तों ये चार स्मार्टफोन ऐसे हैं बीस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पर, जो भी आपकी प्रायोरिटी या फिर नीड है उसके हिसाब से बाय करें। चार स्मार्टफोन के अंदर आपको सिमिलर फीचर नहीं देखने को मिलते हैं, अपनी अपनी क्वालिटी के साथ आते हैं, अपनी अपनी ब्रांड वैल्यू के अकॉर्डिंग फीचर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से चारों स्मार्टफोन ही बेटर वैल्यू फॉर मनी है। जो भी आपकी प्रायोरिटी को फुलफिल करता है उसको आप डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो। वीडियो अच्छी इन्फॉर्मेटिव लगी, वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। चैनल पर आप नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं आपसे अगले एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.